प्यारे बच्चों, आपको फूल तो पसंद होंगे? हर किसी को अलग-अलग फूल पसंद हैं, जैसे किसी को गुलाब पसंद है, किसी को कमल, किसी को गेंदा, किसी को सनफ्लावर, किसी को चमेली, किसी को रजनीगंधा। तो इसी प्रकार आज जो पोयम हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वो एक फूल के बारे में, खूबसूरत से DAFFODILS फ्लावर्स के बारे में है। हाँ बच्चों, आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं class 8 unit B page number 24-25 और पोयम का नाम है DAFFODILS, जिसे लिखा है प्रकृति के महान कवि विलियम वर्ड्सवर्थ ने। विलियम वर्ड्सवर्थ मूलतः ब्रिटेन के रहने वाले थे। यह कविता DAFFODILS प्रकृति के साथ उनके पर्सनल एक्सपीरियंस यानी कि प्रकृति के साथ उनके खुद के अनुभव पर आधारित है। इस कविता में कवि ने गोल्डन DAFFODILS फ्लावर्स की सुंदरता का मनमोहक वर्णन किया है। इस पोयम का स्ट्रक्चर और लैंग्वेज यानी कि संरचना और भाषा भी अत्यंत सरल है। यह पोयम 4 स्टांजा में है। प्रत्येक स्टांजा में 6 लाइंस हैं। राइम स्कीम यानी कि लयबद्धता A B A B C C form में है, यानी कि फर्स्ट और सेकंड लाइन क्रमशः थर्ड और फोर्थ लाइंस के साथ लयबद्ध है और अंत के दो लाइंस कॉपुलेट हैं। कॉपुलेट यानी कि दोहा, वैसी दो पंक्तियां जो आपस में लयबद्ध हों। इस पोएम में फिगर ऑफ स्पीच यानी कि अलंकारों का प्रयोग भी बहुत ही सुंदर ढंग से हुआ है। उन अलंकारों में सिमिली, पर्सोनिफिकेशन, हाइपरबोल इत्यादि का प्रयोग हुआ है। जब हम इस पोएम की पंक्तियों को पढ़ेंगे तभी साथ ही साथ इस इन फिगर ऑफ स्पीच के प्रयोग को भी हम समझते जाएंगे। आइए देखते हैं stanza 1। I wandered lonely as a cloud that floats on high over vales and hills, when all at once I saw a crowd, a host of golden daffodils, beside the lake, beneath the trees, fluttering and dancing in the breeze. इन पंक्तियों में कवि कहते हैं I wandered lonely as a cloud, मतलब मैं अकेला घूम रहा था जैसे कोई बादल। That floats on high over vales and hills, जो कहाँ उड़ता है? ओवर वेल्स, घाटियों और हिल्स, पहाड़ों पर। Uh, when all at once I saw a crowd, तभी अचानक, एट वंस मैंने एक क्राउड, क्राउड यानी कि दल या झुंड, और वो भी झुंड किस चीज़ का था? A host of golden daffodils, सुनहले DAFFODILS फ्लावर्स का झुंड कवि ने देखा। कहाँ पर? Beside the lake, beneath the trees, fluttering and dancing in the breeze. Beside the lake मतलब झील के बगल में, बीनीथ द ट्रीज पेड़ों के नीचे, fluttering and dancing in the breeze और हवा के साथ झूमते हुए, नृत्य करते हुए कवि ने उन फूलों के झुंड को देखा।
अब बच्चों हम देखते हैं कि इस स्टैंजा में फर्स्ट लाइन आप देखिए, I wandered lonely as a cloud. यहाँ पर कवि अपनी तुलना बादल के साथ कर रहे हैं, एज अ क्लाउड मतलब बादलों की तरह, यानी कि यहाँ पे सिमली का प्रयोग हुआ है। और आखिरी लाइन में fluttering and dancing in the breeze, जो ये झूम रहे हैं, नाच रहे हैं फूल, फ्लटरिंग इन द ब्रीज जैसे हवा के साथ तितली या चिड़िया उड़ती हैं, और डांसिंग जो कि एक मानवीय गतिविधि है, इसे वो जोड़ रहे हैं किसके साथ? कवि इन मानवीय गतिविधियों को DAFFODILS फ्लावर्स के साथ जोड़ रहे हैं। तो आइए बच्चों stanza 2। Continuous as the stars that shine and twinkle on the Milky Way, they stretched in never-ending line along the margin of a bay. 10,000 saw I at a glance, tossing their heads in sprightly dance. Continuous as the stars that shine. Continuous मतलब बच्चों लगातार। As the stars that shine, जिस तरह से तारे चमकते हैं लगातार। And twinkle on the Milky Way, और टिमटिमाते हैं। ट्विंकल मतलब टिमटिमाना, आप लोगों ने बच्चों पढ़ा होगा ना ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, वैसे ही twinkle on the Milky Way, वैसे ही तारे जब आकाश गंगा में टिमटिमाते हैं। They stretched in never ending line along the margin of a bay, और उनका विस्तार एक अनंत रेखा में है, along the margin of a bay, और खाड़ी के मार्जिन की तरह, हाशिए की तरह वो फैले हुए हैं, विस्तृत हैं। कौन? कवि यहाँ पर DAFFODILS फूलों के बारे में कह रहे हैं कि वो कैसे चमक रहे हैं, स्टार्स की तरह। एक चमकने का एक ये रीज़न भी हो सकता है कि जो DAFFODILS फ्लावर्स हैं उनका कलर क्या है बच्चों? उनका कलर है गोल्डन। तो गोल्डन होने के कारण वो चमक रहे हैं। एंड ट्विंकल, और टिमटिमा रहे हैं, कैसे? क्योंकि वो हवा के साथ फ्लटरिंग एंड डांसिंग, वो हवा के साथ झूम रहे हैं, इठला रहे हैं। तो कवि को ऐसा प्रतीत होता है जैसे ये फूल ट्विंकल कर रहे हैं, टिमटिमा रहे हैं। बच्चों आपने भी आसमान में तारों को टिमटिमाते हुए जरूर देखा होगा। जब हवा के साथ वो आंख मिचौली करते हैं, जलते बुझते हुए प्रतीत होते हैं, तो कितना सुंदर लगता है। तो बच्चों चलो आगे। 10,000 saw I at a glance, और एक साथ मैंने देखा, एक नज़र में 10,000, कितने हुए बच्चों? 10,000 फूलों को। Tossing their head in sprightly dance, और वो क्या कर रहे थे? अपने सर को हिलाते हुए, टॉसिंग हिलाते हुए, देयर हेड्स अपने सर को, इन स्प्राइटली डांस पूरी ऊर्जा के साथ नृत्य कर रहे हैं, डांस कर रहे हैं।
बच्चों, यहाँ पर हम देखेंगे कि कवि ने टेन थाउजेंड कहा है। यहाँ पर कवि इस दृश्य को देखकर इतने उत्साहित हैं कि उन्होंने फूलों की संख्या कितनी बता दी? टेन थाउजेंड। बच्चों, यहाँ पर एक फिगर ऑफ स्पीच का यूज हुआ है जिसको हाइपरबोल बोलते हैं। इस इस परिस्थिति में क्या होता है, जब हम अति उत्साहित होते हैं तो बोल उनकी एक संख्या का अनुमान लगा लेते हैं कि ये फूल जो मेरी दृष्टि जहाँ तक जा रही है वहाँ तक ये गोल्डन DAFFODILS दिख रहे हैं और ये संख्या में कितने लग रहे हैं, दस हजार। तो चलो बच्चों, आते हैं तीसरे स्टैंजा की तरफ। The waves beside them danced but they outdid the sparkling waves in glee. A poet could not but be gay in such a jocund company. I gazed and gazed but little thought what wealth the show to me had brought. The waves यानी कि लहरें, बिसाइड देम जो DAFFODILS फूल हैं उनके बगल में जो झील है उनकी लहरें, डांस्ड वो भी नृत्य कर रही थी। बट दे लेकिन वे फूल, outdid the sparkling waves in glee, but वे फू, उन फूलों की तरंग में जो चमक थी वो खुशी की, प्रसन्नता की चमक थी। बच्चों, जब हम बहुत खुश होते हैं तो हमारे चेहरे पे एक चमक सी आ जाती है। वैसे ही कवि इस दृश्य में कहते हैं कि वो फूल खुशी से झूम रहे हैं हवा में, जिससे कि ऐसा महसूस होता है जैसे एक लहर में एक चमक सी है। A poet could not but be gay, एक कवि होते हुए भी वे अपने आप को रोक नहीं सकते। बट बी गे, गे मतलब बच्चों प्रसन्न, खुश होने से अपने आप को नहीं रोक पा रहे हैं। In such a jocund company, ऐसे कंपनी में, ऐसे सुंदर कंपनी में, कंपनी मतलब बच्चों संगति, सानिध्य, इन DAFFODILS फूलों के सानिध्य में कवि अपने आप को खुश होने से नहीं रोक पा रहे हैं और कहते हैं I gazed and gazed but little thought. यहाँ पे बच्चों हम देखेंगे दो बार एक ही शब्द का प्रयोग किया है कवि ने, गेज्ड। गेज्ड मतलब होता है अपलक निहारना, मतलब लगातार एकटक किसी चीज को देखना। तो उन्होंने दो बार गेज्ड एंड गेज्ड मतलब वो इस दृश्य को देखकर इतने उत्साहित हैं कि वो अपलक, बिना पलक झपकाए लगातार उस दृश्य को, उन फूलों को नाचते इठलाते हुए देख रहे हैं। और साथ ही लिटिल थॉट, एक छोटी सी विचार उनके मन में आ रही है, what wealth the show to me had brought. इस सुंदर से दृश्य के शो में मुझे ऐसा कौन सा धन है, ऐसे कौन से मूल्यों से मैं यहाँ पर इस शो को देख पा रहा हूँ बच्चों। क्योंकि हम जब भी कोई शो देखने जाते हैं तो हमें कुछ ना कुछ पे करना होता है। तो वही कवि सोच रहे हैं कि आखिर ऐसा कौन सा प्राइस है जिसकी कीमत पर मैं यहाँ पर ये अद्भुत दृश्य, अद्भुत मनमोहक दृश्य देख पा रहा हूँ। तो चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं स्टांजा फोर की तरफ। For oft when on my couch I lie in vacant or in pensive mood, they flash upon that inward eye which is the bliss of solitude. And then my heart with pleasure fills and dances with the daffodils. बच्चों, अब हम पोएम के आखिरी स्टांजा में पहुंच गए हैं। इस स्टांजा में कवि बताते हैं कि DAFFODILS फूलों का वह दृश्य उनके लिए इतना इम्पोर्टेंट क्यों है। For oft when on my couch I lie, कवि कहते हैं जब मैं अपने काउच पर लेटा रहता हूँ, इन वैकेंट और इन पेंसिव मूड, बिल्कुल एकांत में और बहुत गहरी सोच। वैकेंट मतलब खाली, एकांत, और पेंसिव मतलब बच्चों, पेंसिव मूड क्या होता है? जब हम शांति से किसी गहरी सोच में डूबे रहते हैं। They flash upon that inward eye, they बच्चों, दे यहाँ पर दे शब्द का प्रयोग फूलों के लिए हुआ है, DAFFODILS फूलों के लिए। दे फ्लैश, फ्लैश मतलब चमक उठते हैं। कहाँ? अपॉन दैट इनवर्ड आई, मेरे अंतर्दृष्टि में, अंतर मन में, मतलब कल्पना में। Which is the bliss of solitude, और जो उस एकांत का सॉलिट ब्लिस है, ब्लिस मतलब वरदान होता है बच्चों। And then my heart with pleasure fills and dances with the daffodils. और जैसे ही कवि के मन में, कवि की कल्पना में उन फूलों की दृश्य चमक उठती है, एक फ्लैश सा अचानक से उनके मस्तिष्क में उभरता है, उनका हृदय, उनका हार्ट विथ प्लेजर फिल्स, खुशी से भर उठता है और उन फूलों के ही साथ, उन फूलों की ही तरह नृत्य करने लगते हैं। कवि यहाँ पर मनुष्य की कल्पना शक्ति को बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस देते हैं। कवि कहते हैं कि हम अपनी कल्पना शक्ति से, अपने माइंड के पावर से बड़ी-बड़ी डिफ़िकल्टीज, बड़े-बड़े दुखों को झेल सकते हैं, पार कर सकते हैं। इस तरह से बच्चों हम देखते हैं कि कवि ने इस कविता में प्रकृति के सुंदर दृश्यों का जो वर्णन किया है, उसके साथ-साथ वो यह भी हम लोगों को समझाना चाहते हैं कि हमारे जो ह्यूमन माइंड का जो पावर होता है, कवि ह्यूमन माइंड के पावर को प्रेज करते हैं, प्रशंसा करते हुए कहते हैं कि यूजिंग मेमोरी एंड इमेजिनेशन, मतलब अपनी पुरानी अच्छी यादों को और कल्पना को अपने दिमाग में रिवाइंड करके लाकर हम क्या कर सकते हैं, बड़ी-बड़ी डिफ़िकल्टीज, बड़ी-बड़ी समस्याओं से और अपने पेन से, अपने दर्द से ओवरकम कर सकते हैं, मुक्ति पा सकते हैं। तो बच्चों, कैसी लगी यह कविता आप लोगों को पढ़कर? उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। तो अगले पोएम में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए गॉड ब्लेस यू, बाय।